नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने घर पे होंगे। दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल janki vlog में। दोस्तों, रोज़ की तरह आज मैं फिर से इस वीडियो में लेकर आई हूँ बहुत ही helpful kitchen tips and tricks. तो वीडियो को आप सभी एंड तक देखना, अच्छी लगे वीडियो तो लाइक सेयर करना, हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों, हम अपनी इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहला हमारा टिप है इस बेल्ट को लेकर। इस तरह से बेल्ट हमारे घर में अक्सर देखा होगा, इसे इधर उधर पड़ा रहता है। तो आप अगर इसे अच्छे तरीके से रखेंगे तो देखने में अच्छा लगेगा, आपका घर साफ़ सुथरा दिखाई देगा और कितना भी छोटा घर हो आप उसे अच्छे तरीके से सजा संवार कर रख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने इस बेल्ट को गोल गोल करके पूरा अंदर तक घुमाकर इसे अच्छे से इकट्ठे करके सेट कर दिया है। अब आप इसे अलमारी में रखें या फिर कहीं किसी भी जगह पर रख दें, देखने में भी अच्छा लगेगा और जब भी आप यूज करना चाहें तुरंत ही आपको ये मिल भी जाएगा। छोटा सा आइडिया है, अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर से ज़रूर कमेंट करना। इसके बाद हमारा अगला टिप है, इस तरह से जो ब्रश का ये कंटेनर होता है इसे हम बेकार समझकर फेंक देते हैं। तो देखिए ये बहुत ही काम का है, आप इसे यूज करके देखिए, आपको भी अच्छा लगेगा। दोस्तों, चाकू छुरी आपके किचन में इधर उधर पड़े रहते हैं, तो इनको सेफ रखने के लिए आप इस कंटेनर का यूज कर सकते हैं। इसमें और भी सामान रखा जा सकता है, जैसे पेचकस है और पेन वगैरह, आप इसे अच्छे तरीके से सेव करके रख सकते हैं इसमें।
गए के है।
देखिए दोस्तों, छोटे बच्चों की नज़र चाकू छुरी ब्लेड वगैरह पर ज़्यादातर ही रहती है, तो उनसे छुपा कर रखने के लिए ये बहुत ही अच्छा सा कंटेनर है। दोस्तों, इसके बाद हमारा अगला टिप है, सभी के पास जो जूते होते हैं उनका जो सोल होता है धीरे-धीरे ये बहुत ही हल्का हो जाता है, जिसकी वजह से जूते जब पहनते हैं बच्चे तो उनके पैर में बहुत ज़्यादा चुभन होती है। तो अगर आपके पास पुराने सॉक्स हैं तो इस तरीके से आप इन सोल को सॉक्स से ढक दें। इसके बाद फिर से जूते में इसे अच्छे से सेट कर दें।
दोस्तों कभी कदार आपके मोज़े गुम हो जाते हैं, जल्दबाजी में आप मोज़े ना पहन पाएँ तो ये भी बहुत अच्छे तरीके से ये आपके पैरों में गर्माहट बना के रखेगा। सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आप सॉक्स पहनेंगे उसके बाद ये सॉल में भी सॉक्स रहेंगे तो पैर में ठंडक तो नहीं लगने वाली है। बहुत ही छोटा सा टिप है, अगर आप यूज करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा इसका। इसके बाद दोस्तों हमारा अगला टिप है इस रबर बैंड को लेकर। जब भी आपके घर में छोटे बच्चे हों तो उनकी रेज़र पेंसिल बहुत ज़्यादा गुम होती रहती है। इरेज़र अगर इमरजेंसी में आपके पास नहीं है तो आप इस तरीके से रबर बैंड को पेंसिल के पिछले सिरे पर अच्छे से फंसा दीजिए, थोड़ा टाइट करके लगाना है। इसके बाद देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से इरेज़र का काम करेगा ये। हर काम को आसान बनाने के लिए थोड़ा बहुत दिमाग चलाना पड़ता है। तो आइडिया अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर सेयर करना, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। छोटा सा tips है लेकिन है बहुत कमाल का। चलिए अब हम देख लेते हैं अपना अगला टिप। दोस्तों lipstick की शौकीन लेडीज़ और लड़कियाँ ज़रूर वीडियो को देखें। जैसे कि हमारे पास जो lipstick होती है ये हम ढेर सारी मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं। जो भी कलर पसंद आ गया तुरंत ही उसको ख़रीद लेते हैं। तो देखिए इसमें लिखा होता है, पीछे साइड लिखा होता है या फिर इसके डिब्बे के ऊपर लिखा होता है इसका प्राइस और एक्सपायरी डेट। तो क्या करते हैं, जिनको नहीं किसी चीज़ से मतलब है वो इन डिब्बों को फेंक देती हैं लड़कियां या महिलाएं, और इसका केवल lipstick का ही पैक रखती हैं। तो अगर कभी कदार जब ढेर सारी lipstick हो जाती हैं तो हम सारी lipstick एक साथ नहीं यूज कर सकते। बहुत सारी lipstick तो हमारी एक्सपायर हो जाती हैं जिनको हम ऐसे ही फेंक देते हैं। तो आप क्या करिए, आपके पास जो फैब्रिक ग्लू है आप इस तरीके से इसकी एक्सपायरी डेट के ऊपर लगा दीजिए, और अगर इस lipstick पर है इसका एक्सपायरी डेट तो आप यहाँ पर भी लगा दीजिए। फिर इसके बाद थोड़ी देर सूखने के लिए रख दें। तो देखिएगा आपका जो एक्सपायरी डेट है एक अच्छे से टिका रहेगा, जब तक चाहें आप इसे रख सकते हैं, मिटेगा नहीं, क्योंकि पूरा हम डिब्बा पकड़ कर ही इसे खोलते बंद करते हैं तो इसका एक्सपायरी डेट ख़राब हो जाता है, मिट जाता है, जो कि हमें दिखाई नहीं पड़ता है। और अगर आपका जो ये डिब्बा है तो ये जो है एक साइड से रखते ही दूसरे साइड निकल जाता है, तो आप इसको लॉक कर दीजिए इस तरह से, एक टेप लेकर सेलो टेप हो तो आप इस तरह से इसको लॉक कर दीजिए।
इस तरह से अगर लॉक रहेगा तो आपको कोई भी सामान ख़राब नहीं होगा। बहुत बार इस तरह से गलती हो जाती है जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा भुगतान भोगना पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा। देखिए क्या है, हमारी ये इतनी महँगी lipstick है लेकिन दोनों तरफ से ये खुल गई है, क्योंकि एक ही लोग तो इसको यूज नहीं करते हैं, जिस बच्चे हैं और अगर आपके घर में छोटी-छोटी बच्चियां हैं तो उनको ज़रूर lipstick पसंद आती है और वो ना तुरंत खोलती हैं, बंद करती हैं, तो इस तरह से उसका डिब्बा ख़राब हो जाता है। तो आप एक सेलो टेप लेकर इसका एक साइड तो बंद कर दीजिए अच्छे से, जिसकी वजह से ये lipstick बाहर ना निकले। बाहर निकलने के बाद में अगर कोई अच्छा कांच का सामान है तो वो टूट जाता है। ये तो खैर छोटी सी lipstick है, इसका तो उतना ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी इसका कैप जो होता है बहुत जल्द टूट जाता है। इस तरह से करके आप रख दीजिए, फिर देखना दूसरे साइड में तो ये जल्दी से नहीं निकलेगा। इसके बाद दोस्तों हमारा अगला टिप है गहनों को लेकर। जो भी सोने चांदी के जो भी आर्टिफिशियल सामान लेकर आते हैं या सोना चांदी लेकर आते हैं तो दोस्तों हमें जिस पैकेट में मिलता है हमें उसी पैकेट में रखना चाहिए। अगर आप उसे बाहर किसी और चीज़ में रखते हैं तभी उसका कलर ख़राब होता है। आप सोचते हैं कि हम जब लेकर आते हैं कोई भी सामान तो वो नया का नया रहता है, कुछ दिन बाद इतने जल्दी वो पुराना क्यों हो जाता है। कारण यही है कि आप उसे उस चीज़ में न रखकर दूसरे चीज़ में रखते हैं, तभी उसका पॉलिश उतर जाता है जल्दी।
दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने वीडियो पूरी देखी। आगे भी इसी तरह से हमारी हर वीडियो पर अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखें। तो चलिए अब हम मिलते हैं अपनी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए।